आपने कल का मैच तो देखा ही होगा, बहुत मज़ा आ गया साथियों देखकर मैच। रोमांच से भरा हुआ ये मैच। सूर्या सूर्या सूर्या, पूरी ग्राउंड में सूर्या का ही नाम। सूर्य कुमार यादव ने अपने करियर का दूसरा शतक लगाते हुए न्यूजीलैंड के गेंदबाजों को धूल चटा दी। उन्होंने साथियों अपनी इस पारी में कुल इक्यावन गेंदों का सामना किया और इक्यावन गेंद खेलकर 111 रन का स्कोर खड़ा किया। साथियों, सूर्य कुमार के सामने सभी न्यूजीलैंड के गेंदबाज, चाहे वो टिम साउदी हो या फिर एडन मिलने हो, सभी के खिलाफ इन्होंने ताबड़तोड़ शॉट लगाए। सूर्य कुमार यादव ने ग्यारह चौकों और सात छक्कों की मदद से इक्यावन गेंदों पर 111 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया। के उन्नीसवें ओवर में सूर्य कुमार यादव ने चार चौकों और एक छक्के की मदद से कुल 22 रन अर्जित किए। हालांकि टिम साउदी ने बीसवें ओवर में वापसी करते हुए अपने करियर की दूसरी टी ट्वेंटी I hat trick ली और भारत को एक सौ इक्यानवे रन के स्कोर पर रोक दिया। करें अगर न्यूजीलैंड की पारी की तो पारी की शुरुआत करने डेवन कॉनवे और फिन एलन आए। फिन एलन बिना खाता खोले भुवनेश्वर का शिकार बने। उसके बाद आए केन विलियमसन। केन विलियमसन ने इकसठ रनों की पारी खेली, लेकिन वो भी सूर्या की पारी के आगे नाकाम रही। न्यूजीलैंड की टीम 126 रनों के स्कोर पर ऑल आउट हो गई और भारत ने यह मैच पैंसठ रनों से जीत लिया। भारत की ओर से सबसे बढ़िया गेंदबाजी करते हुए दीपक हुड्डा ने कुल चार विकेट लिए। न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले भारत को बल्लेबाजी करने का न्योता दिया। प्लेइंग अलेवन की बात की जाए तो इसमें संजू सैमसन को नहीं खिलाया गया, जो कि बहुत निराशाजनक था। भारतीय टीम एक नए ओपनिंग कॉम्बिनेशन की तलाश कर रहा है, जो कि पावर प्ले में ताबड़तोड़ रन बनाकर दे। अब बात करें ओपनिंग कॉम्बिनेशन की तो ओपनिंग में ओपनिंग करने ईशान किशन के साथ ऋषभ पंत आए। ऋषभ पंत फिर से निराश करते हुए तेरह गेंदों पर मात्र छह रन के निजी स्कोर पर पवेलियन लौट गए। ईशान किशन ने कुल तीस गेंदों पर छत्तीस रनों की पारी खेली। उसके बाद आए सूर्या। सूर्या आए और सूर्या छाए। सूर्या ने ग्राउंड के चारों तरफ शॉट लगाते हुए बेहतरीन 111 रनों की पारी खेली, जिससे भारत ने कुल एक सौ इक्यानवे रन बनाए और एक सौ बानवे रनों का विशाल लक्ष्य दिया। साथियों, हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।